Hello dear students, welcome to Advait Education. मैं दीपाली पांडे आप सभी का स्वागत करती हूँ Advait Education पर। तो फाइनली वो घड़ी आ गई है जिसका हम सभी को इंतजार था, यानी कि कहना चाहिए हमारा RRB NTPC and group D का डिस्कशन हम स्टार्ट कर चुके हैं। पहला लेक्चर हो चुका है जिसमें हम पुराने पेपर्स के क्वेश्चन का डिस्कशन किए हैं। लगभग दस ही क्वेश्चन का हमने डिस्कशन किया था। देखो, मेरा मोटो ये है कि हम मैक्सिमम चीजें कवर कर लें। ऐसा नहीं है कि हमने बहुत सारे क्वेश्चंस किए और हमने उसका डिस्कशन बहुत शॉर्ट में किया। जब हम डिस्कशन बहुत शॉर्ट में करते हैं तो उससे क्या हो जाता है कि हमें क्वेश्चंस याद नहीं रह जाते। हम क्वेश्चंस तो कर लेते हैं, ढाई हजार, पांच हजार, दस हजार क्वेश्चंस तो कर लेते हैं, लेकिन उससे ये हो जाता है कि वो क्वेश्चन हमारे दिमाग से एग्जाम के टाइम पे निकल जाता है। तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे कंसेप्ट्स के साथ यहाँ पर चालू करने वाले हैं। दस क्वेश्चंस हमारे हो चुके थे, तो चलिए आज हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं। आज का क्वेश्चन क्या कह रहा है। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आइए देखते हैं। आज का क्वेश्चन कह रहा है, when light passes from one medium to another, the phenomena is uh, the phenomena of direction in its direction is called. प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर उसकी दिशा में परिवर्तन हो जाता है, यह घटना क्या कहलाती है? चार ऑप्शन है आपके साथ, रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन, ट्रांसमिशन या नन ऑफ this. तो रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन एंड ट्रांसमिशन क्या है ये देख लेते हैं पहले। रिफ्रैक्शन क्या होता है? रिफ्रैक्शन का मतलब है कि जब प्रकाश आपका एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो वह अपनी दिशा से विचलित हो जाता है, है ना, उसको हम कहते हैं प्रकाश का रिफ्रैक्शन या अपवर्तन। तो यस, इसका हमारा आंसर होगा रिफ्रैक्शन। बाकी चीजें भी देख लेते हैं। डिफ्रैक्शन एंड ट्रांसमिशन क्या है? डिफ्रैक्शन एंड ट्रांसमिशन का मतलब होता है, डिफ्रैक्शन का मतलब है, सपोज करिए कि यदि ये कोई वॉल है, सपोज करिए कोई एक दीवार है, यदि दीवार में यहाँ पर एक छोटा सा छेद है और यहां से आ रहा है प्रकाश, तो आप ही बताइए मुझे कि क्या दीवार के अपर एंड लोअर पार्ट से लाइट निकल पाएगी? नहीं। सिर्फ इस छेद से जब लाइट निकलेगी तो किस तरीके से निकलेगी? कुछ इस तरीके से निकलेगी। तो ये जो इस तरीके से प्रकाश निकलता है यहां से, एक छोटे से, कहना चाहिए कि जब प्रकाश बहुत ही छोटी जगह से पास होता है तो कुछ इस तरीके से पास होता है, इसी को हम कहते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट।
डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, ठीक है। एंड नेक्स्ट था हमारा ट्रांसमिशन ऑफ लाइट। ट्रांसमिशन का मतलब है, सपोज करिए कि ये आपका कोई मीडियम है, ठीक है, कोई बॉक्स है या कोई मीडियम हमने रख दिया, एक मीडियम ये है, एक मीडियम ये है, medium number one and medium number two हमने बना दिया। अब आपका प्रकाश जब आता है इस सतह पर पड़ता है तो तीन घटनाएं होती हैं, मैंने पहले भी दिखाया था प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट में, याद होगा आपको। तो तीन घटनाएं होती हैं, क्या क्या आता है तो यहाँ से या कि रिफ्लेक्ट हो जाता है, या दूसरी घटना होती है आता है तो यहाँ पर एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, या कि यहाँ पर इसी सतह पर आता है तो यहाँ से क्या होता है, ट्रांसमिट हो जाता है, यानी कि सतह से बाहर निकल जाता है। तो तीन तरीके की घटनाएं होती हैं। अब हमारा बचता है प्रकाश का अपवर्तन या रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या है। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहता है कि जब प्रकाश हमारा किसी माध्यम से, ये आपका एक माध्यम है, ठीक है, ये एक जो बॉक्स है ये एक आपका माध्यम है, जिसको हमने कहा कि ये ग्लास है, यानी कि कहना चाहिए क्या है, ये कांच एक माध्यम है, इसके ऊपर एयर है, यानी कि कहना चाहिए क्या है, वायु। वायु और कांच दो माध्यम है आपके। अब जब आपका प्रकाश आया तो सबसे पहले आप ये समझो कि ये जो है ना आपका, ये जो लाइन दिख रही है ये आपकी नॉर्मल है, या इसी को मैंने कहा था क्या है ये, अभिलंब, जिसको हम क्या कहते हैं हिंदी में, अभिलंब कहते हैं। तो प्रकाश का अपवर्तन क्या कहता है कि जब प्रकाश आया, ये प्रकाश यहाँ पर पड़ा, तो जब प्रकाश आया यहाँ पर अभिलंब पर, तो आते ही क्या होता है, यहाँ से डायरेक्शन चेंज कर लेता है, या कि इधर या कि इधर, यानी कि अभिलंब के या कि पास आ जाता है या कि अभिलंब से दूर हट जाता है। दो ही चीजें होती हैं, या कि अभिलंब के पास आएगा या कि अभिलंब से दूर हट जाएगा। तो दो चीजें होती हैं आपकी। यहाँ पर आया, सपोज करो ये अभिलंब के पास, ठीक है, ये अभिलंब से थोड़ा पास आ गया। दूसरी घटना क्या हो सकती थी, अभिलंब से दूर भी हट सकता था। मैम हमको कैसे पता चलेगा कब अभिलंब के पास आएगा और कब अभिलंब से दूर हटेगा? तो इसको पता करने के लिए हमको ये पता होना चाहिए कि जब आपका प्रकाश विरल माध्यम से विरल माध्यम से सघन माध्यम पे जाता है, विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाता है, तो वह अभिलंब की ओर मुड़ जाता है। क्या होता है, अभिलंब की ओर मुड़ जाता है।
लेकिन यदि मैं कहूं कि आपका प्रकाश, यदि ये प्रकाश आपका सघन से विरल में आ रहा है, डेंस माध्यम से विरल माध्यम में आ रहा है, तो वो क्या होगा, वह अभिलंब से दूर हटेगा। मुड़ने की बजाय क्या हो जाएगा, अब वह अभिलंब से दूर हट जाएगा। तो दो ही कंडीशन है हमारी, क्या क्या, पहली कंडीशन है विरल से सघन में जाने की, दूसरी कंडीशन है सघन से विरल में जाने की। तो हमें क्या ध्यान रखना है कि हमारा प्रकाश का अपवर्तन कहता है कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम पर आया, पहले माध्यम हमारा हवा था, नेक्स्ट हमारा माध्यम हो गया ग्लास या कांच, तो वो क्या हुआ, अपने मार्ग से विचलित हो गया, विचलित हो गया। क्या यहाँ पर विचलन हो रहा है, क्या यहाँ पर विचलन हो रहा है? नहीं, विचलन यानी कि अपनी दिशा से परिवर्तित हो रहा है प्रकाश का अपवर्तन। तो हमारा ऑप्शन होने वाला है प्रकाश का अपवर्तन। लेकिन इसमें से और क्या क्वेश्चन बन सकता है, इसमें से और क्वेश्चन बन सकता है, पूछ सकता है इसमें से, इसमें बोलेगा कि क्या आपका प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है तो क्या होगा, अभिलंब के पास आएगा या अभिलंब से दूर हटेगा, ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। तो आपको एक शॉर्ट ट्रिक याद रखनी है, क्या याद रखोगे कि यदि आपका प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है तो वह अभिलंब की ओर क्या हो जाएगा, मुड़ जाएगा। यानी कि एक छोटी सी ट्रिक है विस्मु, तीन अक्षर का नाम है जो हम याद रख सकते हैं, जिससे कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा कि कब प्रकाश अभिलंब की ओर मुड़ेगा और कब प्रकाश अभिलंब से दूर हटेगा। तो बहुत ही छोटी सी ट्रिक है विस्मु, आप याद रख लोगे तो आपको हमेशा क्लियर रहेगा कि प्रकाश विरल माध्यम से सघन में जाता है। वी स्टैंड्स फॉर विरल माध्यम, सा का मतलब है सघन माध्यम, मुंह से है मुड़ जाता है। तो एक चीज याद हो गई। तो नेक्स्ट यदि पूछेगा भी कि सघन से विरल, तो एक में मुड़ रहा है तो जाहिर सी बात है दूसरे में दूर हटेगा। तो इसको आप याद रख लोगे तो आपका क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, क्लियर हुआ। तो अभी हम इसको क्या करने वाले हैं, इसको आप लोग याद कर लोगे। क्या याद कर लोगे, बहुत ही छोटी सी एक शॉर्ट ट्रिक है, मैम ने बताई है, विस्मु याद कर लो। तो उससे क्या है, हमारा यदि क्वेश्चन बनता है, यदि कोई भी क्वेश्चन बने, क्या प्रकाश सघन से विरल में जाएगा तो अभिलंब से क्या होगा, डैश डैश डैश, चार ऑप्शन दे दिया। हमें पता है विस्मु हमको याद है, तो सरल से विघन में जा रहा है, सॉरी सघन से विरल में जा रहा है, तो जब सघन से विरल में जाएगा तो अभिलंब से दूर हट जाएगा। तो क्लियर हुआ क्वेश्चन। अभी यहाँ पर ये बना है अपवर्तन का, नेक्स्ट टाइम भी क्वेश्चन बन सकता है, पहले भी बना है इससे क्वेश्चन। नेक्स्ट अभी अपन देखेंगे जब और क्वेश्चंस करेंगे कि इस पे भी क्वेश्चन बनते हैं, तो कोई कंफ्यूजन ना हो इसके लिए मैंने ये ट्रिक बताई। क्लियर? चलिए।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 11 खत्म हुआ। क्वेश्चन 12 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना यह निर्णय लेने में सहायक होती है कि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है, या कि which of the following phenomena helps in deciding that light is a transverse wave. इसमें दो तीन टर्मिनोलॉजी ऐसी हैं जो हमको अभी नहीं पता है, मैम ने अभी नहीं बताई है। ट्रांसवर्स वेव क्या है, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या है ये देख लेते हैं, अनुप्रस्थ अनुदैर्ध्य तरंगे क्या होती हैं। साथ ही ऑप्शन क्या क्या है, ऑप्शन है आपका diffraction, polarisation, refraction and interpretation. कह रहा है इन चारों में से ऐसी कौन सी घटना है जो यह बताएगी कि प्रकाश आपका एक अनुप्रस्थ तरंग है। मुझे बताओ मेरे बच्चों कि अनुप्रस्थ तरंग है क्या बता रहा है, क्या डिफ्रैक्शन बता रहा था कि ये अनुप्रस्थ तरंग है प्रकाश? नहीं भाई, विवर्तन का मतलब है, डिफ्रैक्शन का मतलब है किसी छोटी सी जगह से प्रकाश का, लाइट का पास होना। उससे हमें कैसे पता चलेगा कि light is a transverse wave और नॉट? नहीं पता चलेगा ना, ठीक है। नेक्स्ट है polarisation. Yes, polarisation is our answer, क्योंकि पोलराइजेशन ही एक ऐसी प्रोसेस है जिसके थ्रू हम नॉन पोलराइज्ड लाइट को पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट करते हैं और हमें पता चलता है कि लाइट जो है एक ट्रांसवर्स वेव है। रिफ्रैक्शन से अभी अभी हमने रिफ्रैक्शन देखा, रिफ्रैक्शन से क्या हमें पता चला था कि लाइट ट्रांसवर्स वेव है या नहीं, तो ये भी ऑप्शन कैंसिल। इंटरप्रिटेशन से भी हमें नहीं पता चलता, तो अपना ऑप्शन क्या होने वाला है, polarisation will be our correct answer. लेकिन हम देखते हैं आइए कि ये ट्रांसवर्स वेव एक्चुअल में क्या होता है, है ना। Transverse wave and longitudinal waves क्या है। देखिए आपके सामने दो डायग्राम है जिसमें कि पहला आपका कह रहा है लॉन्गिट्यूडनल वेव, नेक्स्ट आपका कह रहा है ट्रांसवर्स वेव। लॉन्गिट्यूडनल का मतलब है अनुदैर्ध्य तरंगे। क्या होता है? अनुदैर्ध्य तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे। एंड ट्रांसवर्स वेव का मतलब है अनुप्रस्थ तरंगे। क्या? अनुप्रस्थ तरंगे। अब जो अनुप्रस्थ तरंग होती है उसका मतलब है कि ये जो वेव फॉर्म आपको दिख रही है कुछ ऐसे, ये जो वेव फॉर्म है और वेव का जो प्रोपोगेशन है, आप देख पा रहे होगे क्लियरली कि यदि वेव फॉर्म कुछ ऐसी जा रही है तो हम देख रहे हैं कि इसके जो पार्टिकल्स हैं, वेव फॉर्म के जो पार्टिकल्स हैं, ये इसके परपेंडिकुलर है। यहाँ पर भी परपेंडिकुलर, यहाँ पर भी परपेंडिकुलर, यहाँ पर भी परपेंडिकुलर, जहां पर भी देखोगे तो कहोगे कि कंपन करने वाले जो माध्यम के कण हैं वो वेव के प्रोपोगेशन के परपेंडिकुलर हैं। जबकि जबकि हम यहाँ पर देखते हैं अनुदैर्ध्य तरंगों में कि कंपन करने वाले जो कण हैं वेव के प्रोपोगेशन के क्या हैं, पैरेलल हैं, parallel lines, parallel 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 ही दिख रही हैं। अब जब मैंने वेवलेंथ बताया था तब ये भी बताया था कि वेवलेंथ क्या होती है। ये कोई वेवफॉर्म की लंबाई नहीं है। वेव वेवलेंथ को जब हम डिफाइन करते हैं तो कहते हैं कि किन्हीं भी दो कहना चाहिए श्रृंग या किन्हीं भी दो गर्तों के बीच की दूरी जो है आपकी वही कहलाती वेवलेंथ या लैम्डा। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी डेफिनेशन चेंज होती है, अनुदैर्ध्य तरंगों के लिए अलग है एंड अनुप्रस्थ के लिए अलग है। पहले तो आप ये समझो कि लॉन्गिट्यूडनल वेव्स जो होती है हमारी, वो जैसे म्यूजिक सिस्टम से आने वाली जो वेवफॉर्म है वो क्या है आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव या कहेंगे अनुप्रस्थ सॉरी अनुदैर्ध्य तरंगे। नेक्स्ट है आपका टीवी से आने वाली जो तरंगे हैं वो क्या कहलाएंगी आपकी, टीवी से आने वाली तरंगे आपकी कहलाएंगी, टीवी से आने वाली तरंगे कहलाएंगी अनुप्रस्थ तरंगे या कहेंगे ट्रांसवर्स वेव। अब जो टीवी से आने वाली तरंगे हैं आप क्लियरली देख पा रहे हो कि मूवमेंट यहाँ पर परपेंडिकुलर है, मूवमेंट यहाँ पर परपेंडिकुलर है, जबकि इसमें मूवमेंट जो है पैरेलल है। अब यहाँ पर डेफिनेशंस चेंज होती है वेवलेंथ की। क्या कहता है, जो हमारा यहाँ पर यदि वेवफॉर्म थोड़ी सी दूर दूर है तो हम कहेंगे एक्सपांशन हो रहा है, लेकिन यदि वेवफॉर्म थोड़ी पास पास है तो हम कहेंगे कंप्रेशन हो रहा है। तो जो वहां पर श्रृंग और ग्रस्त यानी कि कहिए ट्रफ और आपका क्रेस्ट हुआ करता था, यहाँ पर है एक्सपांशन एंड कंप्रेशन। तो यहाँ पर वेवलेंथ की डेफिनेशन क्या होगी, यहाँ पर होगी वेवलेंथ की डेफिनेशन कि किन्हीं भी दो एक्सपांशन के बीच, ठीक है, किन्हीं ये एक्सपांशन के बीच या कहें कंप्रेशन की जो बीच की दूरी है वही आपकी कहलाती है वेवलेंथ। लेकिन यहाँ पर अनुप्रस्थ तरंगों में किन्हीं भी दो ट्रफ, ट्रफ का मतलब ही है गर्त, हिंदी में हम कहते हैं गर्त, और कहते हैं क्रेस्ट को हिंदी में हम कहते हैं श्रृंग। किन्हीं भी दो श्रृंग, ये हुआ आपका हाईएस्ट एम्पलीट्यूड, ये हुआ एम्पलीट्यूड, ये हुआ यहाँ के जो बीच की आपकी दूरी होगी ये होगी आपकी लैम्डा, या कि कहें यहाँ की जो दूरी होगी ये होगी आपकी लैम्डा। जस्ट बता दिया। क्वेश्चन भी इससे क्या बनेगा पहले सुन लो। क्वेश्चन बनेगा अनुदैर्ध्य तरंगों में या कि आपके लॉन्गिट्यूडनल वेवफॉर्म में जो वेवलेंथ होता है वो किससे रिलेटेड है, क्या एक्सपांशन से रिलेटेड है, क्या ट्रफ से रिलेटेड है या क्रेस्ट से रिलेटेड है। ठीक है, तो आप कहोगे एक्सपांशन एंड कंप्रेशन से रिलेटेड है। या कि क्वेश्चन क्या बनेगा कि अनुदैर्ध्य तरंगों में जो वेवलेंथ होता है वो किनके बीच की दूरी है, क्या ट्रफ एंड क्रेस्ट के बीच की दूरी है या एक्सपांशन एंड कंप्रेशन, तो आप कहोगे एक्सपांशन एंड कंप्रेशन। तो ये हुआ हमारा। इससे और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं हम वो भी साथ में देखते चल रहे हैं। तो जितने क्वेश्चन हम कर रहे हैं वो तो ठीक है, उनके अलावा उन क्वेश्चन से क्या-क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं हम वो भी देखते चल रहे हैं। तो कितना बेनिफिशियल है ये आप सभी के लिए।
चलो बच्चों, इसी बात पे सभी लोग थम्स अप कर दो, यस मैम मजा आ रहा है पढ़ने में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अभी हमने देखा कि आपका transverse wave and longitudinal wave क्या है, वही चीज बताया है कि longitudinal wave are those waves in which the particles of the medium, जो मीडियम के पार्टिकल्स है ना, माध्यम के जो कण हैं वो क्या होते हैं, parallel to the propagation of wave. जो वेव का प्रोपोगेशन हो रहा है वो उसके पैरेलल होते हैं, ठीक है। माध्यम के कण वेव के प्रोपोगेशन के पैरेलल हैं, जबकि यहाँ पर माध्यम के कण वेव के प्रोपोगेशन के क्या है, परपेंडिकुलर है, 90 डिग्री बना रहे हैं, बना रहे हैं। तो क्या कहेंगे, लॉन्गिट्यूडनल वेव या कि अनुदैर्ध्य तरंगे वो तरंगे हैं जिनमें हमारे पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम जो हैं पैरेलल होते हैं to the propagation of the wave. For example sound waves are the longitudinal waves. जैसे कि अभी हमने देखा था कि टेली आपका मोबाइल फोन से आने वाली जो वेव फॉर्म थी वो क्या थी, आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव थी, एंड टेलीविजन से आने वाली जो वेव फॉर्म थी क्या थी, ट्रांसवर्स वेव थी। Transverse waves are those waves in which the particles of the medium move perpendicular to the direction of the wave propagation. For example, क्या कह रहा है कि ripples formed on the surface of water is a transverse wave का एक एग्जाम्पल है। तो क्लियर हुआ कि अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य तरंगे क्या होती है। अब हम आते हैं, हमारा आंसर था पोलराइजेशन। तो देख लें कि एक्चुअल में पोलराइजेशन होता क्या है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि हम एक पोलराइजर यूज कर रहे हैं। बहुत सारी मेथड है जिसके थ्रू हम प्रकाश का पोलराइजेशन करते हैं, ठीक है, कई सारी मेथड है। लेकिन सपोज करो आपने यहाँ पर एक पोलराइजर लिया, तो जब आपने यहाँ से लाइट आई, ये क्या है आपकी लाइट है, यहाँ से लाइट की कोई बीम आ रही है और यहाँ आपका प्रकाश देख पा रहे हो अनपोलराइज्ड है। क्या है, अनपोलराइज्ड लाइट यहाँ पर आ रहा है। तो जब अनपोलराइज्ड लाइट आया तो किसमें कन्वर्ट हो गया, पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट हो गया, पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट हो गया। तो हम कहेंगे कि आपका ध्रुवीकरण हो गया प्रकाश का। तो प्रकाश का ध्रुवीकरण क्या है, जिसके थ्रू हम अध्रुवित प्रकाश को ध्रुवित प्रकाश में परिवर्तित कर देते हैं, अनपोलराइज्ड लाइट को हम पोलराइज्ड कर देते हैं, ठीक है। इसी के थ्रू हमें पता चलता है कि हमारा प्रकाश अनुप्रस्थ तरंगों से बना है। क्लियर? चलिए, तो इतना हो गया हमारा। यहाँ पर वही बताया है कि आपका जो अनपोलराइज्ड लाइट है उसको हम पोलराइज में चेंज कर देते हैं, यही प्रोसेस आपकी कहलाती है पोलराइजेशन। एंड पोलराइजेशन के थ्रू ही हमें पता चलता है कि प्रकाश जो है अनुप्रस्थ तरंगों से बना है। क्लियर? तो अपना क्वेश्चन था ये कि which of the following phenomena helps in deciding deciding the light is a transverse wave। तो our answer will be polarization, या कहें कि ध्रुवीकरण ही वह प्रक्रिया है जिसके थ्रू हम यह बताती है कि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। क्लियर? एकदम क्लियर, एकदम क्लियर, क्लियर। चलो अच्छा नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है देहली आवृत्ति कैसी आवृत्ति है, या कि कहें कि जो सेल्फ फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होती है वो क्या होती है। अब हमें ये पता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है। इसके जानने के लिए पहले हमको देखना पड़ेगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पहले देखो, सपोज करो कि आपका कोई मेटल सरफेस है जिस पे आपका प्रकाश क्या हो रहा है, पड़ रहा है। जब प्रकाश आपका मेटल सरफेस पे पड़ रहा है, आप ध्यान देना, बिल्कुल मिस मत करना किसी भी लाइन को। जब आपका प्रकाश, ये देखो यहाँ से लाइट आ रहा है, जब आपकी लाइट किस पे पड़ रही, किसी मेटल सरफेस पे पड़ती है, पहले भी बताया है मैंने, तो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होते हैं एंड इलेक्ट्रॉन फ्लो करने लगते हैं, जिसके थ्रू हमें हम क्या करते हैं, उस इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करते हैं। यानी कि कहने का मतलब photo electric effect is that effect जिसके थ्रू हम लाइट से इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है हमें, ठीक है, या हम कहें गेन करते हैं। तो जब हम लाइट के थ्रू इलेक्ट्रिकल एनर्जी पाते हैं तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नाम से क्लियर है, फोटो और इलेक्ट्रिक। फोटो का मतलब है कि जो लाइट आ रही है सन से, उसको हमने किसमें कन्वर्ट किया, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया। आपने इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया, तो इस प्रोसेस पे पर्टिकुलर कोई तो फ्रीक्वेंसी होगी जिस फ्रीक्वेंसी पे आपकी करंट फ्लो होना स्टार्ट होती है, उससे पहले नहीं होती। जब तक कि उतनी फ्रीक्वेंसी नहीं होगी करंट फ्लो नहीं होगी। That frequency is called as threshold frequency, या हम कहते हैं देहली आवृत्ति। E is equal to जो एच एफ नॉट होता है, एफ नॉट को हम कभी कभी म्यू नॉट भी लिखते हैं, ठीक है, mu naught, and this mu naught is called as threshold frequency. Threshold frequency का मतलब है वह minimum frequency, here is written threshold frequency can be defined as the minimum frequency of light which causes the electrons to be emitted from a metal surface when light falls on it. जब प्रकाश पड़ता है किसी भी मेटल पर तो वह मिनिमम फ्रीक्वेंसी, मिनिमम आवृत्ति जिसके बाद आपकी इलेक्ट्रिकल एनर्जी आपको मिलती है। तो अपना ऑप्शन क्या होने वाला है, कह रहा है जिससे नीचे वोल्टता के साथ साथ प्रकाश धारा घटती है, नहीं, जिसके नीचे प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन संभव नहीं होता, यस बिल्कुल, below which the light electrical emission is not possible, that is minimum frequency is called as threshold frequency, या कहेंगे म्यू नॉट। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है Which of the following is produced by conversion of solar energy using light voltaic cell? यानी कि प्रकाश वोल्टेज सेल के प्रयोग से सौर ऊर्जा का रूपांतरण करने में निम्नलिखित में से किसका उत्पादन होता है? किसका उत्पादन होता है? Optical energy, electric energy, thermal energy या मैकेनिकल एनर्जी? ये तो अभी अभी बताया भाई, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, यानी कि जब किसी मेटल पर प्रकाश पड़ेगा तो हम क्या करते हैं, विद्युत धारा लेते हैं, यानी हमको विद्युत धारा मिलती है उससे, तो क्या होगा, electrical energy is our correct answer. भाई इसमें ज्यादा सोचना ही नहीं है, क्लियर हो गया, विद्युत ऊर्जा मिलती है, यानी कि conversion of solar energy using light voltaic cell. Confuse नहीं होता, लाइट वोल्टाइक सेल का मतलब वही है सोलर सेल, यानी कि जिसके थ्रू आप लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, विद्युतीय ऊर्जा में बदल रहे हो, प्रकाश ऊर्जा को। क्लियर? चलिए करेक्ट हो गया अपना इलेक्ट्रिकल एनर्जी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which colour of light exhibits the most deviation when passing through a prism? जब इनमें से, इन चारों में से कौन सी लाइट है जो सबसे कम, क्या है क्वेश्चन, सबसे अधिक विचलन देती है, सबसे अधिक विचलन देती है, क्या वह श्वेत है, रेड है, पर्पल है या ग्रीन है? आइए देखते हैं, जब प्रिज्म में से आपकी पास होता है श्वेत प्रकाश, तो भाई सबको पता है कि जब हमारा प्रिज्म में से श्वेत प्रकाश, ये व्हाइट लाइट है, प्रिज्म में व्हाइट लाइट पड़ती है तो ये सेवन कलर्स में डिवाइडेड हो जाती है, हमको पता है, विवग्योर बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। अब ये एंगल ऑफ डेविएशन क्या होता है, ऐसा समझो ये जो व्हाइट लाइट आई, यदि मैं इसी को आगे एक्सटेंड कर दूं, इसी को आगे एक्सटेंड कर दूं, ठीक है, इस लाइन को जो मैंने एक्सटेंड किया तो लाइट को तो एक्चुअल में ऐसे जाना था, जैसे कि आपको तो ट्वेल्थ के बाद यार बायो लेकर डॉक्टर बनना था, सपोज आप नहीं बने और बीएससी नर्सिंग कर लिए, भाई क्यों कर लिए, क्या पता ड्यूरिंग कोचिंग हम थोड़ा सा विचलित हो गए, ठीक है। वैसे ही क्या होता है, प्रकाश अपनी दिशा पे ना जाकर विचलित हो जाता है, थोड़ा सा इसका भी मन बहक गया। अब इन रंगों में से किसका मन कितना ज्यादा बहका है वही कहलाता है आपका एंगल ऑफ डेविएशन, यानी कि कितना ज्यादा बहका है। आप देख पा रहे होगे क्लियरली, यदि देख पा रहे हो तो सबसे जो कम विचलन है वो जो सबसे ऊपर है उसका, ठीक है, जो सबसे कम डेविएट हुआ उसकी अच्छी रैंक आई, भाई वो डॉक्टर भी बन गया। जो थोड़ा कम डेविएट हुआ वो कुछ और बन गया, लेकिन जो बहुत ही कम जो बहुत ही ज्यादा डेविएट हुआ वो तो फिर एमबीबीएस उसको नहीं मिल पाया होगा ना।
तो वैसे ही है, जो सबसे ज्यादा डेविएट हुआ वो सबसे नीचे चला गया, वो कौन है? अपना वॉयलेट कलर है। देख रहे हो कि यहाँ पर सबसे कम डेविएशन, ओके, उसके बाद डेविएशन इधर, उसके बाद डेविएशन ये, उसके बाद डेविएशन ये, उसके बाद का डेविएशन ये, and the this is the most deviation. यानी कि सबसे ज्यादा एंगल ऑफ डेविएशन किस पे है? वॉयलेट कलर पे है। तो क्या कहता है एंगल ऑफ डेविएशन, यानी कि प्रकाश अपने मेन मार्ग से, मेन रास्ते से कितना विचलित हुआ, तो सबसे ज्यादा तो वॉयलेट कलर विचलित हुआ है और सबसे कम लाल रंग विचलित हुआ है। तो अपना आंसर होने वाला है, मैक्सिमम पूछा है तो हो जाएगा बैंगनी कलर, यानी कि हो जाएगा पर्पल, या इसको कहेंगे वॉयलेट कलर, ठीक है, ये लिखने वालों ने ऐसा लिखा, ठीक है, वॉयलेट कलर। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, what does the exposure time required to photograph a substance depend on. ठीक है, इसकी हिंदी बहुत ही खतरनाक है। किसी पदार्थ का फोटोग्राफ लेने के लिए अपेक्षित उपभासन काल किस समय पर निर्भर करता है, मतलब इनमें से किन चीजों पर निर्भर करता है? पदार्थ की चमक पर, फोटोग्राफर के कौशल पर, या कि पदार्थ की निकटता पर, पदार्थ के आकार पर। कह रहा है कि एक्सपोजर टाइम जो है रिक्वायर्ड होता है फोटोग्राफ के लिए, इनमें से किस सब्सटेंस पर निर्भर करता है। पहली बात तो आप ये समझो एक्सपोजर टाइम क्या होता है। एक्सपोजर टाइम देखो आजकल तो कैमरा आम बात हो गई है, डीएसएलआर भी आम, मतलब कई लोग रखते हैं, नहीं भी रखते तो कैमरे से सभी लोग फोटो खींचते हैं। एक्चुअल में जो हमारा एक्सपोजर टाइम होता है ना, exposure time is related to the shutter. Shutter उन लोगों ने देखा होगा जिन्होंने भी कैमरा चलाया होगा। तो जब हम शटर को कम करते जाते हैं तो हम देखते हैं कि पदार्थ की चमक, पदार्थ की चमक मतलब समझो कि जिसकी हम फोटो खिंचवा रहे हैं, सपोज मैं अपनी पिक्चर खिंचवा रही हूँ और आप कैमरे में शटर कम करते जा रहे हो, यदि शटर कम करते जाओगे तो मेरी क्या होगी, अच्छी ब्राइटनेस आएगी, ठीक है, चमक बढ़ जाएगी, और शटर यदि ज्यादा रखोगे तो ब्राइटनेस थोड़ी कम होती जाएगी। तो किससे रिलेटेड हुआ? एक्सपोजर टाइम रिलेटेड हुआ शटर से, और शटर रिलेटेड हुआ ब्राइटनेस से, यानी कि हम कहेंगे ग्लो ऑफ सब्सटेंस से, पदार्थ की चमक पर निर्भर करेगा। तो देखो ये जो डेली लाइफ से जुड़ा भी क्वेश्चन है और साइंस से भी, ये दोनों जो बच्चे कैमरा चलाते हैं वो बड़े इजीली कहते हैं अरे ये तो ग्लो ऑफ सब्सटेंस होगा, और जो नहीं भी चलाते हैं उनके लिए मैडम ने बता दिया कि भैया जान लो ऐसे ऐसे रिलेटेड होता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Yes, option A is correct answer. Next question क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है When a flat glass strip is placed on colored letters, which letter appears less shifted? ठीक है, जब रंगीन अक्षरों पर, रंगीन अक्षर हैं, सपोज करो बढ़िया रंगीन लिखा हुआ है, ठीक है, रंगीन अक्षरों पर कांच की पट्टी रखी जाती है तो कौन सा अक्षर कम उठा हुआ दिखाई देता है? बहुत सारे रंगीन अक्षर हैं, यानी ऐसा समझो बहुत सारे कलर्स के लेटर्स हैं, उस पर आपने कांच की पट्टी रख दी। अब कह रहा उनमें से सबसे कम कौन उभरा हुआ दिखाई देगा? तो सबसे कम उभरा हुआ दिखाई देने वाला जो होता है आपका, वो होता है लाल कलर या कहें रेड कलर, और जो सबसे ज्यादा उभरेगा वो होगा बैगनी colour. Due to the maximum wavelength of red कहना चाहिए, सबसे ज्यादा उठा हुआ दिखाई देने वाला है लाल कलर, सबसे ज्यादा उठा हुआ दिखाई देगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये तो हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है why does an electron microscope give more magnification than an eye microscope? नहीं है यहाँ पर, क्या है, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप। क्या है, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी चाक्षुष सूक्ष्मदर्शी से अधिक आवर्धन क्यों देता है? आपके पास ऑप्शंस हैं, क्या क्या ऑप्शन है आपके पास? The velocity of electron is less than the velocity of light, no. The wavelength of electron is less than the wavelength of visible light, yes it may be. Electrons have more energy than light particles, no, it is not the reason for magnification. More powerful lenses in electron microscope is used, no. Actual में क्या होता है कि आपका जो वेवलेंथ है, यानी कि कहना चाहिए जो मैग्निफिकेशन है, जो आपकी आवर्धन क्षमता है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है वेवलेंथ के। यानी कि मैग्निफिकेशन जितना ज्यादा होगा तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ उतनी ही कम होगी। साथ ही वेवलेंथ जितनी ज्यादा होगी मैग्निफिकेशन उतना कम होगा। मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है? मैग्निफिकेशन का मतलब है जब आप किसी वस्तु को बड़ा करके देखते हो। वो लेंस सभी लोग यूज करते थे ना पहले, कंपोज बॉक्स में आया करता था बढ़िया बचपन में, अपन ऐसे करके देखा करते हो, हाँ सब कुछ बड़ा दिख रहा है। एग्जैक्टली वही मैग्निफिकेशन का मतलब है to enlarging something, it means किसी चीज को बड़ा करके देखना। तो मैग्निफिकेशन एंड वेवलेंथ एक दूसरे से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो इसमें सीधी बात है भाई, क्या कह रहा है, ज्यादा आवर्धन क्यों देता है? क्योंकि वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो वेवलेंथ ऑफ विजिबल लाइट से कम होता है। तो जब वेवलेंथ ही कम हो गई, दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो जाहिर सी बात है मैग्निफिकेशन ज्यादा होने वाला है, है ना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें बच्चों। Yes, option B is our correct answer. Next है आपके सामने the visual display unit has primary colour. आ प्राइमरी कलर, प्राथमिक रंग तो सभी को पता है। कलर्स पे एक हम बहुत अच्छी क्लास लेंगे जिसमें हम बताएंगे भी कि सबको मिक्सिंग करने पर कौन सा कलर बनता है, कैसे याद रखना है वो भी, ठीक है। चलिए तो क्या कह रहा है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट में कितने प्राथमिक रंग हैं, कौन कौन से प्राथमिक रंग हैं? भाई सभी को पता है red, green and blue are the primary colours, या कहें लाल, हरा, पीला, नीला, sorry is our correct answer and yes option B is correct. तो लाल, हरा, नीला हमारे बेसिक कलर कहलाते हैं। इनको याद कैसे रखोगे? देखो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर तो सभी लोग जानते हैं भाई, आईपीएल देखते हैं, ठीक है। तो आप आरसीबी की जगह क्या कर दो, आरजीबी, बस आरसीबी की जगह आरजीबी कर दो, आपको हमेशा याद रहेगा आरजीबी आर द बेसिक या कहना चाहिए प्राइमरी कलर। कैसे याद रखोगे? आरसीबी सभी को याद रहता है, आरसीबी भाई पता है ना सभी को कि रॉयल चैलेंजर बैंगलोर भाई अभी विराट कोहली की टीम है आईपीएल में, सबको पता है, ठीक है, मैक्सिमम लोग देखते हैं। अब आरसीबी की जगह आप आरजीबी कर दो तो आरजीबी जो है आपका रेड, ग्रीन एंड ब्लू जो हो जाएंगे प्राइमरी कलर्स, तो आपको याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। Next question, what colour is obtained by mixing blue and green. जब आप नीला और हरा रंग मिक्स करते हो तो कौन सा कलर बनता है? नीले और हरे को मिक्स करने से अपना बनता है cyan colour. Cyan is our correct answer and yes option A is correct. Clear? चलिए तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस एंड concepts के साथ। तब तक के लिए बढ़िया से आप लोग प्रिपरेशन करते रहिए। Thank you class, all the best.